हम आपको बताने जा रहे हैं कि हम लोग कैसे Chingrote से SuperSU को Replace करते हैं SuperSU को हम अपने phone में डालना चाहते हैं और उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे SME का SuperSU ME यह इंटरनेट जब कनेक्ट रहेगा तब ही यह वर्क करता है यहां पर इसमें प्रेस कर देना, प्रेस बटन टू बेगिन यहां लिग रहा है, उसके जगह पर हमारा SuperSU इस्टाल हो जाएगा तो जब यह प्रोसेस पूरा कंपलीट हो जाएगा तो हमारा जो King Root है यहां किंगो रूट है उसके जगह पर हमारा SuperSU इस्टाल हो जाएगा और उसके जगह पर हमारा SuperSU देने लगा फोन को इस प्रोसेस को होने के लिए आंपर टाइम दे रहे हैं इसके बाद अगर Automatic SuperSU मतलब इंस्टाल हो जाता है और King Root अनिंस्टाल हो जाता है तब तो ठीक है अगर नहीं होता है और उसका इकन आपको फिर भी शो कर रहा है मेनू में तो आप उसको अनिंस्टाल कर सकते हैं इसमें पहले ही सब कुछ लिख कर बता दिया गया कि किस त अनिंस्टाल होना चाहिए तभी हम उसका यूज कर सकेंगे और यहां पर ऊपर के तरफ लिखा हुआ है कि हमारा फोन कौन सा है लावा A3 OSS का 5.1 यानि कि लॉलिपॉक और यह हमारा इंस्टाल हो गया SuperSU, यह SuperSU Free है यह इंस्टाल हो गया है आप देख सकते हैं यहां पर SuperSU का पूरा फ़ंचन दिखा रहा है Done यहां पर Done इसमें लिख दिया है अब इसके बाद हम देख लेंगे कि इस में किंगवरूट या किंगरूट इंस्टाल है या वो अनिंस्टाल हूचा है अगर नहीं है तो अच्छी बात है अगर है तो उसे हम अनिंस्टाल कर देंगे यह देखिए यहाँ पर Kingroot या Kingroot कोई भी एप नहीं शोग कर रहा है तो इस तरह से हमने SuperSU में से Kingroot की जगह SuperSU को इंस्टाल कर दिया और यह रहा हमारा SuperSU अब हमारा फोन जो है अच्छे से रूटेड हो चुका है क्योंकि सुपरेश्यू इस दबेस्ट हम इसका यूज कर सकते हैं एप्स को कन्फिगर कर सकते हैं यहां को सुपर इजर इनेबल भी है और यहां पर इनेबल प्रो का ऑप्षन भी दे रहा है फिलाल तो यह उप्षन वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि उसके लिए प्रो में जाना होता है तो प्रो का ऑप्षन वर्क नहीं कर रहा है लेकिन यहां पर टिक हो गया है तो इसका मतलब यह वर्क हो गया है तो इस तरह से हमारा जो है सुपरेश्यू प्रो में वर्क करेगा और यह फुली रूटेड हो चुका है हमारा डिवाइस थैंक्यू गाइस आप ऐसे नए-nए फंक्शन को ट्राइ करते रही है हमारे वीडियो को लाइक और शेर करते रही है धन्यवाद